और अभी तो रुको, क्लाइमाक्स अभी बाकी है। मैं कई दिनों से देख रही हूँ, तुम तीनों अलग अलग सारे काम कर रही हो, ये सब नहीं चलेगा, तीनों को मिलकर ही काम करना पड़ेगा। और छोटी मुझसे तेड़े मुही बात करती है, इन दोनों के बीच हमेशा सैंडविच बन जाती है मेरी, और मैं हमेशा आलू की तरह बीच में मसली जाती हूँ। मम्मी जी, इन दोनों को लगता है कि मैं चोटी हूँ, तो इनके पैरों तले दब जाऊंगी, लेकिन नहीं, मेरा भी उतना ही अधिकार है जितना इन दोनों का है, बड़ी आई दोनों मेरी चुगली करने के लिए, मुझे क्या कम समझ रखता है। तीनों बहु एक दुसरे से बहस करने लगती है, और साज दोबारा ये देखकर टेंशन में आ जाती है, और सबसे कहती है, चुब हो जाओ, अबसे तुम तीनों सारे काम एक साथ करोगी, आख बंद करके एक दूसरे की बात सुनोगी, तुम तीनों इस बात को गाठ बांद वरना अगली छुट्टियों में तुम्हारा अपना माई के जाना कैंसल ले। सास की बाते सुनकर डर के मारे तीनों हामी भरतेती हैं। जी ममी जी मैं समझ गई। हाँ ममी जी जैसा आप कहें। आप जो गहेंगे मैं वहें करूंगी। तीनों बहु सास की बात को गाड़ बान लेती है। और वादा करती है कि आपसे सारे काम वो तीनों एक साथ मिलकर ही करेंगी। ये सब देखकर सास खुश हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। नीचे जाकर वो देखती है कि घर में शर्मा जी आए हुए होते हैं। सास जोर से आवाज लगा कर कहती है। आरब वहु जरा चाय बना कर तो लाना शर्मा जी आए है। सास की बाद सुनकर तीनों वहुत तुरंद किचन की और भागती है और चाय बनाना शुरू कर देती है मुझे तो एक दम मसाले वाली कड़क चाय पसंद है तो हम शर्माजी के लिए मसाले वाली चाय ही बनाएंगे आरा नहीं दीदी गर्मी के मौसम में मसाला चाय कौन पीता है मैं तो शर्माजी के लिए इलाइची वाली चाय ही बनाओंगी ये कैसी बात कर रही हैं आप दोनों मेरी मम्मी ने सिखाया है कि मेमान को ज्यादा दूद और शक्कर वाली चाय देनी चाहिए वालना वो घरवालों को कंजूस समझते हैं तो मैं तो शर्माजी को ऐसी ही चाय दूँगी तीनों बहुएं अपने अपने तरीके से चाय में शक्कर, मसाला, पत्ती सब डाल देती है उबलने के बाद तीनों मिलकर चाय बाहर लेकर जाती है और शर्माजी और सासुमा को देती है चाय पीने के बाद शर्माजी सासुमा को देखकर शर्मा जाते हैं और शर्मिंदा मैसुस करते हैं कि आखिर उन्होंने चाय पीने के लिए हामी क्यों भरी सासुमा भी चाई पीना शुरू करती है और कहती है अरे बहु ये कैसी चाई बनाई है चाई है या मीठे दूद की बासुन दी हाँ चाई अच्छी नहीं लगी क्या कोई बात नहीं हम पराठा बना कर लाते हैं चलो चलो अंदर हाँ हाँ चलो हाँ आती हूँ मैं भी नहीं नहीं मेरा पेट चाही नहीं चौपट कर दिया वही काफी है पराठे से पोपट नहीं करवाना मैं तो चलता हूँ शर्मा जी चुप चाप पतली गली से निकल जाते हैं अगले दिन सास बहूं से कहती है आरे बहू जाओ जाके उपर के गेस्ट हाउस की सफाई कर दो कल हमारे यहां मेरे दूर के रिष्टदार आने वाले हैं तो पूरे कमरे को चमका देना समझी तीनों बहू सास की बात को मान कर उपर सफाई करने चली जाती है और तीनों कमरे की सफाई चालू करतेती है बड़ी बहु मकडी के जाले साफ करती है तो बीच वाली जाडू लगाना और छोटी वाली सर्फ डाल कर जमीन धुना शुरू करतेती है आरे दी दी जिठानी जी अभी मैंने पूरी फर्ष्ट होई और आप फिर से दूल नीचे गिरा रही है और मजली जिठानी जी आप भी न जाडू की दूली यहां जटक रही है आरे तीरों को साफ करना है एक साथ सफाई करते हैं न अरे वही तो हम साथ साथ है घर साफ साफ है तीनों बहु ऐसे ही काम में उलज जाती है और दो घंटे तक एक ही कमरे के सफाई करती रहती है बहुत तेर से अपनी बहु को ना देखने की कारण सास उपर कमरे में उन्हें देखने जाती है लेकिन कमरे में घुस्ती ही वो गिली फर्ष पर फिसलने की कारण नीचे गिर जाती है ओरी मोरी मैया तीनों बहुए सास को उठाती है और बिस्तर पर सुला देती है और तीनों बहुए एक साथ सास के हाथ को दबाना शुरू कर देती है माँ की तो चीक ही निकल जाती है और नतीजा ये होता है कि सास के बचे हुए शरीर में भी दर्द उठ जाता है हाई राम ये क्या कर दिया तुम तीनों ने अरे मेरे तो किसमती भूटी है कि तुम जैसी बहुए मुझे मिली ए बगवान पूरे शरीर में दर्द बढ़ गया है अब तो पता नहीं के चल भी पाऊंगी या नहीं माफ करो मुझे गल्दी हो गई मुझसे के तुम तीनों को एक साथ काम करने के लिए बोला सोचा था तीनों मिल के अच्छे से काम करेगी लेकिन बड़े बुजर्ग सही कहते थे के तीन ती गाड़ा काम भी गाड़ा तुम लोगों ने ये बात ना आज साबित करके दिखा दी तुम तीनों को तो समझाना याने मानों भैस के आगे बीन बजाना है तुम है अकेले अकेले काम करना है ना तो अपसे तुम अकेले ही अपना अपना काम करो तीनों बहुए वहाँ से जाने लगती है अरे कहा जा रही हो आपी ने तु कहा कि अपना अपना काम करो तुम मुझे मुलताने मिट्टी लगानी है सास अपना सर पीट लेती है और कहती है क्या माजी तुम्हारे घरवालों को फोन तुम्हारी हरकते बताने के लिए